नमस्ते, स्वागत है आपका इस वीडियो में। इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे MOIL के बारे में। सो MOIL basically क्या है, ये है मैग्नेशिया Manganese Ore India Limited. So manganese is a very important metal. तो उसके लिए हमारे गवर्नमेंट ने एक कंपनी भी ओपन अप कर लिया है ताकि इसका माइनिंग सही तरीके से हो, इसका जो प्रोडक्शन हो वो सही तरीके से हो। सो मैंगनीज जो है uh, बहुत ही इंपॉर्टेंट मेटल होता है। सो मैंगनीज मेटल जैसे प्राइमरीली इसको स्टील मेकिंग या स्टील बनाने में ये एक अहम इसका रोल होता है। तो manganese sulphate is use to make a fungicide. जब खेती बाड़ी करते हैं तो ये उसमें यूज़ होता है। Manganese oxide is a powerful oxidising agent and it is use for quantitative quanti quantitative analysis, यानी रिसर्च पर्पज़ के लिए इस्तेमाल किया जाता है। और इसको फर्टिलाइजर और सेरामिक्स में भी इस्तेमाल किया जाता है। तो बहुत सारे इसके इंडस्ट्रियल यूसेज हैं, डेली यूसेज हैं, एग्रीकल्चरल यूसेज है। इसका मतलब ये हो जाता है कि बहुत ही इंपॉर्टेंट ये एक मेटल है। तो मैंगनीज कहाँ पे यूज़ होता है? Manganese is used to produce variety of important alloys, जो भी आप देख रहे हैं। ड्राई सेल बैटरीज बनाने में इसको इस्तेमाल किया जाता है। ब्लैक ब्राउन पिगमेंट यानी रंग बनाने के काम में इस्तेमाल किया जाता है। स्टील में भी इस्तेमाल किया जाता है। मैंगनीज स्टील उसको इस्तेमाल किया जाता है ताकि आपका जो ज़्यादा हार्डन टाइप का जो स्टील मैन्युफैक्चर किया जा सके। और ये एज अ कैटलिस्ट भी इस्तेमाल किया जाता है ताकि आपको जो ग्लास होता है उसका डीकलराइजेशन, मतलब यहाँ पे आपको समझना पड़ेगा जब भी आप कोई ग्लास परचेज करते हैं तो साइड में आप देखोगे, साइड से जब देखोगे ना वो हरा हरा दिखता है। तो हरापन कम करने के लिए मैंगनीज को यूज़ किया जाता है, तो उससे आपका एक्स्ट्रा क्लियर ग्लास भी बनता है। Manganese sulphate is use to make fungicide. तो बहुत सारे इसके इंडस्ट्रियल यूसेज है, एग्रीकल्चरल यूसेज है। So it's a important metal like steel. तो इसके लिए हमारे देश में एक लिमिटेड बनाया, एक कंपनी बनाया गया है, पब्लिक कंपनी बनाया गया है which is a PSU, जो इस काम को करता है, यानी मैंगनीज ओर को लेके आता है, उसको प्रोसेस करता है, इधर रॉ फॉर्मेट में उसको सेल करते हैं या उसको प्रोसेस करके उसको आपका मार्केट में सेल आउट करता है। So that is MOIL Limited, it's a government of India enterprise. तो अभी हम इस स्टॉक के बारे में बात करेंगे। तो अभी आपको मैंगनीज के बारे में पता चल गया, MOIL जो है उसके बारे में हम एनालिसिस करेंगे। तो सबसे पहले अभी हम चले जाएंगे टिकट टेप में। टिकट टेप में अभी जो इसका प्राइसिंग चल रहा है वो है वन एटी नाइन रुपीज़। और जैसे आप देख पा रहे हैं कि लास्ट दिन जो ट्रेडिंग हुआ था, यानी लास्ट फ्राइडे को जो ट्रेडिंग हुआ था, उसमें आपका वन एटी फाइव ग्रोथ हुआ है। सो अराउंड 2.8% जो है आपका रिटर्न आया है। एक वीक में कितना रिटर्न आया चलिए देख लेते हैं। छः परसेंट ग्रोथ हुआ है, दैट इज़ रियली नाइस. एक महीने में कितना ग्रोथ हुआ है वो चेक कर लेते हैं। एक महीने में सात परसेंट ग्रोथ हुआ है। एक साल में आपका पच्चीस परसेंट, छब्बीस percent, which is good for a you know mining company. And पाँच साल में twenty percent, which is kind of ठीक है, चलेगा। यहाँ पे हमें देखना पड़ेगा, it's a mining company, manganese में ये फोकस करता है, मैंगनीज को लेके ही ये काम करता है। इसका मार्केट कैप है तीन हज़ार आठ सौ करोड़, तो यानी इसका ये स्मॉल कैप है, पाँच हज़ार करोड़ के नीचे है तो स्मॉल कैप है।
It's a moderately risky stock. Analyst ने कहा है कि भाई आप इसको परचेज करते हो। लेफ्ट लेफ्ट साइड में जो दिखाया जा रहा है वो है इसका intrinsic value is okayish, intrinsic value is okayish. फिर return on equity versus FD, मतलब रिटर्न ऑन इक्विटी ये बहुत ज़्यादा दे रहा है, डिविडेंड भी अच्छा देता है, एंट्री पॉइंट भी अच्छा है, कोई इसमें स्टॉक मैनिपुलेशन नहीं हो रहा है। सो, यहाँ पे मेन चीज़ आपको ये देखना पड़ता है कि कोई कंपनी में स्टॉक मैनिपुलेशन हो रहा है कि नहीं, कोई इसको पंप एंड डंप कर रहा है कि नहीं। पंप एंड डंप करेंगे तो आपका एज अ रिटेल इन्वेस्टर आपका लॉस होगा, बिकॉज आपको लगेगा कि भाई पैसा डूब गया, पैसा डूब गया, आप छोड़ के भाग जाओगे। So that is not we want you to do. एक चीज़ ध्यान में रखना है। तो चलिए अभी देख लेते हैं कि इसका जो सेल है प्रॉफिट कितना है। तो इसका डेढ़ हज़ार करोड़ सेल हुआ था 2018 में, 420 करोड़, चार सौ बीस नहीं, ओके हाँ, फोर डेढ़ हज़ार करोड़ एंड 400 करोड़, ओके फाइन। 420 करोड़ प्रॉफिट था, 1600 करोड़, 1600 करोड़ में 470 करोड़ प्रॉफिट है, बारह सौ करोड़, बारह सौ करोड़। सो यहाँ पे आपका कोविड के टाइम में गिरा था, उतना भी ज़्यादा डिप नहीं हुआ था, फिर से ये अभी जो है रिकवर कर रहा है। तो रिकवर स्टेज में अगर आप इसको ट्रेंड को अगर देखते हैं, डेढ़ हज़ार, सोलह सौ, बारह सौ, अभी आ, मतलब तेरह सौ के करीब आया है। सो राइट now दो हज़ार बाईस चल रहा है, तो अभी इसका मतलब आप जैसे ट्रेंड देख पा रहे हैं कि स्लोली स्लोली ग्रेजुअली इसका जो है अपवर्ड्स की तरफ मूवमेंट हो रहा है। और बट यहाँ पे हमें ये देखना पड़ेगा जो प्रॉफिट जो है वो बहुत गिरा है। बारह सौ करोड़ में आपका ढाई सौ करोड़ प्रॉफिट था, बट अट्ठाईस सौ मतलब बारह सौ अस्सी करोड़ में आपका अठा एक सौ अस्सी करोड़ इसका प्रॉफिट है, यानी आपका प्रॉफिट डिप हो रहा है। तो हमें ये देखना पड़ेगा प्रॉफिट क्यों डिप हो रहा है। मे बी आपका प्रोडक्शन कैपेसिटी बढ़ा रहे हैं, या मे बी एम्प्लॉई कॉस्ट उनका बढ़ गया है, रॉ मटेरियल कॉस्ट बढ़ गया है। सो उसके ऊपर डिपेंड करता है, वो हमें थोड़ा एनालिसिस करना पड़ेगा। एंड कैश डिविडेंड जो है पर शेयर इन्होंने तीन रुपये दिया था फरवरी 2022 को, मतलब कुछ दिन पहले, एक डेढ़ महीने पहले इन्होंने तीन रुपये पर शेयर दिया था। अभी स्टॉक का वैल्यू कितना है, एक सौ नब्बे रुपये। So like not that much but still it's okay, it's good enough. Forecast में क्या बता रहे हैं, फोरकास्ट में बना बता रहा है कि गिरेगा तो भाई बहुत आपका 130 के रेंज में गिरेगा, अगर मीडियन में चलता है तो 170 के रेंज में चलेगा, और अगर बहुत अच्छा भारी भरकम बम्पर इसका होता है तो दो सौ सोलह के करीब में ये पहुंच जाएगा, which is fine, you know आपको मोटा मोटी समझ में तो आ रहा है। फोरकास्ट में यहाँ पे वही दिखा रहे हैं कि अगर एकदम लो में जाता है, लो में जाएगा तो एक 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 हज़ार करोड़ के करीब आ जाएगा या नौ सौ आठ सौ करोड़ के करीब आ जाएगा। मीडियन में अगर चलता है तो इतना आएगा, हाई में अगर जाता है तो most probably it will go to thirteen hundred और फोर्टीन हंड्रेड करोड़ का सेल में, मतलब प्री कोविड लेवल पे मोटा मोटी आ जाएगा, उतना रीच नहीं कर पाएगा, सोलह सौ नहीं रीच कर पाएगा, बट एटलीस्ट डेढ़ हज़ार या चौदह सौ के करीब आपका जो है उसका सेल रहेगा। ई पी एस का जो देख रहे हैं पहले ई पी एस नियरली हाफ हो गया and that is you know expected, but हमें ये देखना पड़ेगा कोविड के टाइम में दस रुपये ई पी एस था, अभी वो सात रुपये चौवालीस पैसा हो गया, तो हमें ये देखना पड़ेगा कि कहाँ पे गिर रहा है, क्यों गिर रहा है, क्या रीज़न है, थोड़ा सा हमें रिसर्च करके समझना पड़ेगा। अभी फाइनेंशियल होल्डिंग्स जो है हम जाके Screener में जाके चेक कर लेंगे, न्यूज़ में जाके थोड़ा सा चेक कर लेते हैं न्यूज़ में क्या है। MOIL जो बोल रहे हैं कि हाइक बढ़ाना है, बिकॉज सेल बढ़ाने के लिए हाइक भी करना पड़ेगा, एंड प्राइसेस इन्होंने जो है चेंज किया है, buy MOL for target of two twenty, okay fine.
मतलब ये प्राइसेस रेगुलरली में भी कट कर रहा है, बढ़ा रहा है, कट कर रहा है, बढ़ा रहा है टू इंक्रीज। अगर कट करेगा तो यानी मार्केट में उसका डिमांड ज़्यादा है, अगर डिमांड बढ़ाने के लिए अगर आपका प्राइस बढ़ा रहा है इसका मतलब उसको डिमांड ज़्यादा है, तो सप्लाई कम होने से वो प्राइस बढ़ाने से उसका पैसा आ जाता है, मतलब इनकम जो है वो बढ़ेगा। This is the basic concept of how a business works and it should work. तो अभी चलिए देख लेते हैं कि BSE के वेबसाइट में क्या दिया हुआ है। BSE के वेबसाइट में मोटा मोटी सारा डिटेल जो है, इट्स अ ग्रुप ए और सेटलमेंट टाइप टी प्लस टू, ठीक है, कोई इशू नहीं, मतलब ग्रुप ए, मतलब ग्रुप ए में ही आता है। टर्नओवर सब हम देख लेंगे। Very positive, okay, looks like a very positive, it's a bullish, bullish सब कुछ मैं आपका दिखा रहा है बुलिश। आरएसआई में कुछ नहीं दिखा रहा है, एमएसीडी और के एस के एस टी में दिखा रहा है कि बुलिश है, यानी आपका ऊपर की तरफ ग्रो करेगा। फाइनेंशियल ट्रेंड्स में जो है वो देखने highest at profit भी, okay, operating profit highest at 44.7, मतलब बहुत अच्छा इसका दिखा रहा है, मतलब एज पर BSE का एनालिसिस उसमें दिखा रहा है कि भैया बहुत अच्छा चल रहा है। uh, एक साल में okay okay outperform the Sensex by 3.5%, so it is performing better than the Sensex, मतलब एवरेज अगर हम स्टॉक देखते हैं। NMDC, Coal India, okay, so यहाँ पे जैसे देख पा रहे हैं it is showing like it is a bullish stock, so it's a positive indication कि हाँ भाई चलेगा। मैनेजमेंट रिस्क ज़्यादा है, एक पीएसयू में मैनेजमेंट रिस्क हमेशा रहता है और ग्रोथ भी इसका अच्छा होगा। Capital structure okay fine, evaluation looks like it's expensive, तो वो हम बाद में एनालिसिस करेंगे whether it is expensive और not. What is working for the company, what is not working, कोई नेगेटिव यहाँ पे दिखा नहीं रहा है, विच इज़ ओके। ये प्राइस मूवमेंट ओके, हम सब देखेंगे एक स्क्रीनर पे, जस्ट अभी एक मोटा मोटी एक ओवरव्यू ले ले रहे कि हाँ भाई है क्या इसमें। एंड प्रॉफिट पीबीटी है आपका ग्रो uh, किया है 84% विच इज़ फाइन। पीएटी है आपका seventy four, seventy one percent grow हुआ है। नेट सेल्स भी 33% ग्रो हुआ है एंड ऑपरेटिंग प्रॉफिट भी it's the highest at 162 crore, has outperform the sector. तो ये डेली का है तो it's fine, will not go on the, मतलब डेली उतना कंसिडर नहीं करेंगे। तो हमें यहाँ पे ये भी देखना पड़ेगा कि जो है MOIL is trading higher at five day, मतलब डी एम ए, अच्छा fifty D M A hundred D M A से बहुत ऊपर जा रहा है, तो right now it looks like it is trading above its value, so it's over valued, looks over valued. तो fifty D M A two hundred D M A देखने से मोटा मोटी एक आइडिया हो जाता है कि भैया ओवर वैल्यूड है कि अंडर वैल्यूड है। It is not the only way of analyzing it, but it is one of the best ways of analyzing a stock, whether it is uh, you know trading as undervalued or overvalued. Uh, मैंने कुछ मिस्टेक्स किया था रिसेंटली। मेरा जो पोर्टफोलियो है, मैं uh, एक सेगमेंट में भी करूँगा, उसमें क्या करूँगा कि मेरा जितना भी पोर्टफोलियो है वीकली और बाई वीकली और monthly I just and do analysis, वहाँ पे ये फिगर आउट करूँगा कि मुझे क्या होल्ड करना चाहिए, बाई करना चाहिए या सेल करना चाहिए। So that will be like a live demo. ऐसा नहीं कि भाई मैं ज्ञान देता गया, but it will be like, because यहाँ पे जो भी वीडियोज़ मैं अपलोड करता हूँ that is more of my Understanding of reading of a stock. तो जब भी मैं खुद रीड करता हूँ तो वो मैं आपके साथ शेयर करता हूँ ताकि आपको भी उसका थोड़ा बहुत बेनिफिट मिल सके। Outperform the stock by three point five percent, underperform by sector, मतलब सेक्टर से नीचे चल रहा है बट सेंसेक्स से ऊपर चल रहा है, विच इज़ नाइस। ओके, दस साल में 51% उसने ग्रोथ दिया है, दस साल में सेंसेक्स ने 240 मतलब ढाई गुना रिटर्न दिया है। So this is a mining sector, तो उसमें बहुत ज़्यादा आपको कैपिटल गेन मिलने वाला नहीं है, which is perfectly you know okay type, ठीक है। एंड उसके ऊपर पी एस यू है, पी एस यू में अगर आपको ग्रोथ मिलता है वो भी fifty sixty percent over a period of ten years, which is quite nice, which is quite good. तो ये हम बाद में एक्सटेंसिव जब भी रिसर्च करते हैं तो वहाँ पे हम ये सारे जो चार्ट्स वार्ट्स है वो सब देखते हैं, but initially right now we are doing a initial fundamental analysis and stock analysis to figure out whether it is worth the time to invest and learn more about the company. So चलिए अभी चले जाते हैं स्क्रीनर पे। स्क्रीनर पे हमें देख क्या देखने को मिलता है, मार्केट कैप इज़ 3800 करोड़ और यहाँ पे रीड मोड में अगर आप जाते हैं तो आपको कंपनी के बारे में मोटा मोटी बहुत कुछ अच्छा जानने को मिलता है। तो MOIL is basically a company which is engaged in mining of manganese ore and is the largest manganese ore producer in this country. ये different grades of manganese ore sell करती है, मैन्युफैक्चर, ठीक है। Company is the largest producer of manganese ore with uh, more than 50% share. So it's near about, you know, uh, it's near about uh, monopoly. It's not the monopoly, 50% के ऊपर अगर मतलब अराउंड जो हिंदुस्तान जिंक का हमने देखा था इट इज़ 89%, तो वो मोनोपोली है। तो ये मोनोपोली नहीं है, but it should become a monopoly. So इनका जो है प्राइमरीली महाराष्ट्र और मध्य प्रदेश में they they have mines of 91 million tons of reserves and resources of manganese ore. तो उनके पास अच्छा रिजर्व है and it owns two manufacturing plants of ferro manganese plant and electrolyte manganese. Okay fine. Capex details, okay तो वो लोग क्या करें, बालाघाट और गुमगांव में एक 460 करोड़ खर्चा करके एक अच्छा पचहत्तर हज़ार मैट्रिक टन का एक फेरो अलॉय प्लांट तैयार कर रहे हैं। Okay, that should be completed by, आपको दिख नहीं रहा है, कवर है, मैं इसको हटा देता हूँ, by 2023, which is fine, which is good, which is a good indication कि हाँ चलो भाई ग्रोथ वोथ हो रहा है, दैट इज़ फाइन। सो ये हमें चाहिए होता है कि हमें देखना पड़ता है कि भाई कंपनी कहाँ पे इन्वेस्ट कर रहा है। मोस्ट प्रोबेबली यहाँ पे 420 करोड़ दे रहा है, so it's like more than 10% of the market cap. So थोड़ा सा तो डाउन जाएगा क्योंकि उसका जो सेल हो रहा है वो डेट को फाइनेंस करने के लिए या री इन्वेस्ट करने के लिए जाएगा, तो दैट इज़ परफेक्टली फाइन, तो वो कंसिडर कर सकते हैं। तो अभी चलिए देखते हैं मार्केट कैप क्या है। तीन हज़ार आठ सौ crore, stock P is ten point seven और इंडस्ट्री पी इज़ टेन पॉइंट, मतलब मोटा मोटी सेम लेवल पे, R C is ten point one, operating margin is thirty four percent, but यहाँ पे हिंदुस्तान जिंक का operating margin was around fifty eight percent. So यहाँ पे इसका operating margin is quite low.
डेट नहीं है which is a very good thing. Pledge share कुछ नहीं है। Enterprise value is 2100 crore, that is good. And book value is 138, current prices, मतलब बुक वैल्यू से बहुत ज़्यादा भी डिफरेंस नहीं है। बुक वैल्यू मतलब as per the company record how much each share is valued, so that is kind of a definition of book value. तो बुक वैल्यू इज 138, तो बुक वैल्यू से ज़्यादा अगर आप देख रहे हैं कि स्टॉक का वैल्यू है so it might be un over valued, ठीक है, उतना भी यहाँ पे ओवर वैल्यूड नहीं है। So this looks like a very good stock. High जो है 208 है, लो अभी जो है 148 है। सो इट लुक्स लाइक कि ये अभी ओवर वैल्यूड है, it should be near about 150 या 160। तो अभी डीएमए देखने से हमें 50 डीएमए, 200 डीएमए देखने से पता चलेगा। प्रोमोटर होल्डिंग है 64%, so most probably promoter holding is the government's holding. And sales quarter मतलब इस क्वार्टर में तीन सौ पैंसठ, तीन सौ, थ्री सिक्सटी थ्री करोड़ का जो है सेल हुआ है। तो अभी जो इंटरेस्टिंग पार्ट होता है वो है चार्ट। चार्ट चलिए देखते हैं। तो अगर 50 D M A, 200 D M A अगर 3 साल का, 5 साल का अगर हम चेक करते हैं, 10 साल का अगर हम चेक करते हैं, 10 साल में यहाँ पे 130 टॉप में गया था, कहाँ पे कितना होता है 268। Okay, 268 it went in 2017, so not a good bad thing. एक साल में हम देखें, सो जैसे आप देख पा रहे हैं 50 डी एम ए को टच किया था यहाँ पे, नवंबर में टच किया था। ये सारे पॉइंटर्स जो हैं यहाँ पे नवंबर को इसने टच किया था। सो मोस्ट प्रोबेबली जैसे देख पा रहे हैं कि 200 डी एम ए के नीचे जब भी जाता है तो वो बाउंस बैक करके ऊपर आ जाता है। So that's a very good thing. तो 200 डी एम ए के नीचे नहीं जा रहा है, पर अभी जो है इट इज़ ओवर वैल्यूड। इसका अभी करंट मतलब जो वैल्यू होना चाहिए, so that should be around, that should be around 168, मतलब 165, 168 इज़ द ऑप्टिमम प्राइस जहाँ पे आपको इंट्रिंसिक वैल्यू पे मतलब एकदम एग्जैक्ट वैल्यू में मिलेगा। उसके नीचे जो भी वैल्यू होते हैं जैसे 164 या 156, ये सब जो है that is the under valued position में आप इसको परचेस कर पाएंगे। जैसे आप देख पा रहे हैं यहाँ पे बहुत स्टॉक, बहुत हैवी ट्रेडिंग हुआ था। यहाँ पे एक दिन में 9716 थाउजेंड इतना सारा ट्रेडिंग हुआ था, डिलीवरी 21%, यानी इतना भयानक ट्रेडिंग हुआ था। इसलिए आप जैसे देख पा रहे हैं कि स्टॉक मैनिपुलेशन यहाँ पे हुआ है, स्टॉक मैनु पंप एंड डंप, यहाँ पे पंप करके डंप कर दिया, देख रहे हैं यहाँ पे पंप करके डंप कर दिया। तो ये चीज़ें जो है आपको कंसिडर, ये समझना पड़ेगा। ये चार्ट रीड करने से आपको पता चल जाता है कहाँ पे कितना वॉल्यूम मूव कर रहा है, कहाँ पे पंप एंड डंप हो रहा है। तो पंप एंड डंप करने से आपको पता चल जाएगा भाई इस जगह पे मतलब मई महीना से जून महीना तक बहुत अच्छा इसका पंप एंड डंप हुआ है। इसलिए आप देख रहे हैं कि प्राइस ऊपर भी गया फिर से नीचे आया, पर because it's a intrinsically strong stock तो वो अपने से बाउंस बैक करके अपना जो, uh, जो एक मीडियम लेवल है, एवरेज लेवल है, वो वहाँ पे आ जाता है। सो वहीं पे हम देख पा रहे हैं। पी रेशियो को हम चेक करते हैं। पी रेशियो अगर 10 साल का या मैक्सिमम चेक करते हैं, ये कंपनी ने कभी लॉस, लॉस गया नहीं। E P S has been quite healthy, E P S has been quite healthy. But अभी अगर हम चेक करते हैं तो right now as per P E, right now it is looking under valued, which is strange. So ये अंडर वैल्यूड है, so it looks like under valued as per P, it looks like under valued. और sales margin, gross profit margin, operating margin, operating margin ऊपर नीचे ऊपर नीचे, ओके ओके। क्वार्टरली सेल्स, ये क्वार्टर अच्छा सेल था, ओके फाइन।
जुलाई 2020 में तो बहुत ही कोई सेल कुछ हुआ ही नहीं, that's expected, that is fine. Debtor day is 70 days, मतलब ठीक है चलेगा, उसमें भी कोई इशू नहीं, उतना भी नहीं है। I thought it's 705 days, तो बहुत भयानक हो जाएगा। तो अभी कंपैरिजन करके हम देखते हैं तो वेदांता जो है उसका पी है 7.5, 7.5, NMDC is 4.6. Uh, NMDC is one of the best stocks you can buy. It's a very stable stock. And uh, PSU है, but it is a monopoly, so it is one of the largest iron ore you know producer in in the country. So that's perfectly fine. And uh, KIOCL, KIOCL क्या हुआ भाई, इतना डूब क्यों रहा है, लॉस में क्यों जा रहा है? माइथन स्टील, माइथन एलॉयज भी मैंने इसका एनालिसिस किया था। It is also a very good stock. It's it's a company from Kolkata. तो इनका मेघालय ये सब साइड में आपका माइंस है, सो दैट इज़ फाइन। ये लोग प्रोसेस करके आई थिंक माइथन माइथन का जो खली ने एडवर्टाइजमेंट किया था। तो ग्रोथ अभी देखते हैं 430, 280, 280 इस इस डोमेन में कोविड के पहले भी बहुत डूबा हुआ था, so that is something of a concern. फिर स्लोली स्लोली इसने बाउंस बैक किया है, 450, 200 मतलब 300, 300, 365, मोटा मोटी थोड़ा सा ग्रोथ यहाँ पे दिखा रहा है, that is very good thing. तो अगर हम देखें इसको, सो इट इज़ ग्रोइंग, मतलब उतना एक स्टेबल ग्रोथ है, रैंडम ग्रोथ नहीं है कि उठ रहा है बैठ रहा उठ रहा है बैठ रहा है, वो नहीं दिख रहा है। That is a good thing. Material cost is going down, material cost is going down, employee cost has also gone down, मतलब 42% था, फिर एम्प्लॉय कॉस्ट उन लोगों ने बहुत छटाई किया, देख के पता चल रहा है इस क्वार्टर में, and it has gone down which is good. Operating margin has gone up दो परसेंट, मतलब उस टाइम पे समझ में आ रहा था कि उसको बोले थे भाई लेके जा, तू ऐसे ही फ्री में लेके जा, मेरे को बेसिक पैसा दे लेके जा। आप जैसे देख पा रहे हैं मार्च सितंबर बहुत ख़राब से इन लोगों का चला था। अभी जो है पैंतालीस परसेंट ऑपरेटिंग मार्जिन है, that is very good. Other income भी कम हुआ है, that is very good. Depreciation is like okay, mining sector में और भी ज़्यादा डिप्रिसिएशन होता है, but that is perfectly fine. Taxes are okay. EPS has gone up, देख रहे हैं जैसे आठ पैसा था, इकतीस पैसा था, अभी पाँच रुपये हुआ है। That is a very good sign, that is a very good sign. तो चलिए अभी बात करते हैं सेल्स का। तो बारह महीने में अराउंड चौदह सौ करोड़ का सेल हुआ है, जैसे मैंने वहाँ पे बोला था ना कि अप्रॉक्सीमेटली चौदह सौ करोड़ आएगा, तो वही है कि चौदह सौ करोड़ के हिसाब से आया है। Expenses are nine hundred thirty five crore, so it's a profitable company. तो आपका profit before tax is four eighty three crore, profit net profit is three sixty two crore, E P S is fifteen, like E P S is very nice, E P S बहुत अच्छा ग्रोथ कर रहा है। जैसे आप देख रहे हैं पंद्रह रुपये था, मतलब अगर हम लास्ट दस, दस साल का देखते हैं पाँच रुपये था, ग्यारह रुपये था, तो अभी प्री कोविड लेवल, मुझे ये देखना है कि प्री कोविड लेवल पे आया है कि नहीं, और कोविड टाइम में कितना डूबा था। कोविड में उतना भी ज़्यादा डूबा नहीं था, हाफ हो गया था, बट अभी वो प्री कोविड लेवल पे आ चुका है। That is a very good thing right here. दस साल में यहाँ पे जैसे आपको क्या समझ में आ रहा है, मुझे ये समझ में आ रहा है कि ये कंपनी में अगर मैं इन्वेस्ट करता हूँ, I will be investing for dividend and not exactly for returns but for dividend, क्योंकि यहाँ पे ये स्टेबल कंपनी है। Although it is a very it's a small cap, but still you will be investing in this company your prime motive will be dividend rather than capital growth. तो ये चीज़ भी आपको ध्यान रखना है। Cash reserves has gone up और so that is very good, क्योंकि वो अपना एक नया प्लान भी तैयार कर रहे हैं एंड उसके बाद भी उनके पास कैश रिजर्व है विच इज़ फाइन। बोरिंग्स कुछ नहीं है, दैट इज़ अमेजिंग। लाइबिलिटी 600 करोड़ है, वो हमें देखना पड़ेगा किसमें लाइबिलिटीज़ है। मोस्ट प्रोबेबली uh, जो एडवांस या, या कमोडिटी, ये सब में ये कमोडिटी हो जाता है। कमोडिटी में क्या करते हैं तो कॉन्ट्रैक्ट सेल किया जाता है या फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट सेल किया जाता है कि मैं आपको uh, अगले साल पच्चीस हज़ार मैट्रिक टन आपको दूंगा, तो वो एक कॉन्ट्रैक्ट होता है। तो उसमें आप माल दे दे तो आपको मे बी दस महीने बाद पैसा मिलता है, छः महीने बाद पैसा मिलता है, तो वो एक लाइबिलिटी हो जाती है कंपनी के लिए। तो अलग अलग तरीके कमोडिटी में ये बहुत ज़्यादा होता है, सो ये आपको देखना पड़ेगा। Fixed assets, other assets, okay it's fine. Cash flow is okay. Investing investing most probably वही एक्सपेंशन कर रहे हैं। Fixed asset purchased, okay, investment purchase, जैसे मैंने क्या कहा कि मशीनरी लगा रहे हैं, माइनिंग एक्सपेंशन मतलब कैपेसिटी तैयार कर रहे हैं, सो उसमें खर्चा होगा, दैट इज़ परफेक्टली फाइन। यहाँ पे कैश कन्वर्जन साइकिल जो है वो बहुत बढ़ गया है। जैसे 2018 में 53 डे में उसको पैसा वापस मिलता था, 33 दिन में मिल जाता था, 40 इवन कोविड टाइम में भी आपका 47 डेज़ के अंदर पैसा मिल जाता था। बट अभी जो वो एक साल के ऊपर चला गया, मतलब आज मैं माल बेचूंगा, एक साल बाद मेरे पास पैसा आएगा। It may be the one of the reason might be कि uh, वो मटेरियल दे रहे हैं, बोल रहे हैं कि आप यूज़ करो, मेरे को अगले साल देना, क्योंकि कंज्यूमर बोल रहा है या जो उसका कंज्यूमर है, कस्टमर है, वो बोल रहा है मेरे पास पैसा नहीं, कहाँ से दूंगा, बट उसको तो माइन चला चलाते रहना है ना। तो वो बोलता है कि ठीक है माल आप ले लो, मेरे को जब भी आपके पास पैसा होगा तो आप छः महीने बाद देना, एक साल बाद देना। तो इसलिए आपका कैश कन्वर्जन साइकिल बढ़ गया। It is it is a very concerning thing, but जैसे मैंने कहा है कि अभी जो सिचुएशन है, this is a heavy industry, mining industry या मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्री में ये होता है, आपको ये थोड़ा सा कंसिडर करके चलना ही पड़ेगा। और यहाँ पे इस चीज़ के ऊपर अगर आप फोकस करते हैं तो आपको पता चल जाएगा भाई क्या हो रहा है मार्केट में। और वर्किंग कैपिटल डेज जैसे देख रहे हैं कि उसके पास मतलब बहुत ज़्यादा वर्किंग कैपिटल का मतलब वर्किंग कैपिटल डेज के लिए पैसा बहुत ज़्यादा है। नेगेटिव है, नेगेटिव के लिए मतलब ये है कि उसको धंधा चलाने के लिए उसके पास बहुत एक्सेसिव पैसा है। सो ऐसा नहीं कि इस कंपनी के पास पैसा नहीं है, इस कंपनी के पास बहुत ज़्यादा पैसा है। So that is a very good thing. Promoters कौन है? Promoter is 65% is government of India. FII ने भी इन्वेस्टमेंट इसका बढ़ाया है। ओके, uh, बढ़ाया है कि छोड़ा है? थोड़ा छोड़ा, मतलब इट्स फाइन, बट दिसंबर में डंप किया था, फिर आस्ते आस्ते ये लोग खरीदना शुरू कर रहे हैं। DII ने भी छोड़ा है थोड़ा और पब्लिक ने थोड़ा परचेज किया। So it's like a very stable stock. तो अभी हम लोग चेक करते हैं फाइनेंशियल एनुअल रिपोर्ट्स का, अभी हमने ऑलरेडी देखा हुआ है। क्रेडिट रेटिंग हमें टिपिकली हमें चेक करना पड़ता है, बट अभी यहाँ पे नहीं है तो इट्स परफेक्टली फाइन। सो ये था मेरा analysis. This is a good stock, looks like a very stable stock. थोड़ा सा इसमें रिसर्च करना पड़ेगा, it's not that exciting, but यहाँ पे it's exciting because it's it looks like थोड़ा ओवर वैल्यूड है। अराउंड 170 रेंज पे अगर मिल जाता है या 170 या 165 के नीचे मिल जाता है, that will be under valued. So उस टाइम में परचेस करना बेटर होगा।
And मोटा मोटी आपका डिविडेंड भी ठीक ठाक देता है। It's a Stabel stock and it will slowly and gradually grow and give you a return of maybe six to seven percent a year, which is fine compare to जो भी इन्फ्लेशन होता है या जो भी बैंक आपको देता है। It's a stable stock, so that's the biggest advantage. So this was my analysis. Uh, I am interested, but uh, uh, just let me know आपको कैसा क्या लगता है, and uh, thank you for watching.